Good morning students. Students, previous video में हमने फ्लावर के स्ट्रक्चर और फंक्शंस के बारे में डिस्कस किया और कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस भी की थी हमने, जैसे कि fertilization and pollination. I hope आपने वो सभी टॉपिक्स रीड कर लिए होंगे अच्छे से और आपको समझ भी आ गए होंगे। सो स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करेंगे अपना, दैट इज़ फ्रूट, और उसके बाद हम सीड वाला टॉपिक करेंगे students. Okay, so let's start. Fruit. The ovary of the flower after fertilization develops into the fruit. देखिए स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था आपको कि फ्लावर के अंदर ओवेरी जो होता है वो किसके अंदर होता है, कार्पेल के अंदर होता है। देखिए मैं डायग्राम से बताती हूँ आपको। ये फ्लावर मैंने बताया था आपको, ये जो पोर्शन है ये कार्पेल होता है हमारे पास। कार्पेल मीन्स जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है प्लांट के अंदर। ओके, सो इस कार्पेल के अंदर थ्री पार्ट्स होते हैं। एक ओवेरी होता है, सेकंड होता है style, stigma. Stigma, style, ovary, तीन पार्ट होते हैं स्टूडेंट्स। जो ओवेरी होता है वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के बाद फ्रूट में बदल जाता है, फ्रूट बन जाता है ओवेरी का। तो ये आपने याद रखना। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जब मेल गैमेट फीमेल गैमेट्स के साथ फ्यूज हो जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं। फर्टिलाइजेशन किया था हमने कल, जब मेल गैमेट फ्यूज हो जाते हैं फीमेल गैमेट्स के साथ तो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होती है। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है बच्चों, ओवेरी का क्या बन जाता है, फ्रूट बन जाता है। ये वन मार्क के लिए आपने याद रखना है। ओके, ओवेरी किस में कन्वर्ट हो जाता है, फ्रूट में। नाउ फ्रूट्स आपको पता ही है, बहुत सारे फ्रूट्स खाए हुए हैं आपने, like guava, grapes, apple. Okay students, तो फ्रूट्स कैसे होते हैं? Fruits are juicy, pulpy and edible. Fruits juicy होते हैं, जूस निकलता है उनमें से, और पल्पी होते हैं, इट मीन्स जो उसका पोर्शन, अ, काफ़ी सारा जो होता है उसको हम खा सकते हैं, पल्प होता है उसके अंदर। एडिबल, एडिबल मीन्स खाने लायक होते हैं। फ्रूट्स पता ही है आपको, खाने लायक होते हैं। Now they play a major role in seed dispersal. Fruits जो होते हैं स्टूडेंट्स वो सीड डिस्पर्जल में भी बहुत ज़्यादा major role, important role play करते हैं। सीड डिस्पर्जल का मतलब होता है सीड का फैल जाना, एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाना। A fruit consists of two major parts, the outer covering namely the pericarp and its fleshy pulp which is the fertilized gamete or seed. देखिए स्टूडेंट्स, मेनली फ्रूट के अंदर टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है पेरिकार्प और दूसरा होता है सीड।
ओके स्टूडेंट्स, जो पेरिकार्प होता है वो क्या होता है? आउटर कवरिंग होती है फ्रूट की। फ्रूट की आउटर कवरिंग को हम क्या बोलते हैं? पेरिकार्प बोलते हैं स्टूडेंट्स। और जो फ्लैशी पल्प होता है, जो पोर्शन हम खा रहे होते हैं, तो वो क्या होता है? फर्टिलाइज्ड एग गैमेट होता है जो सीड बन चुका होता है, इसलिए उसको क्या बोल देते हैं हम? सीड बोल देते हैं स्टूडेंट्स। फर्टिलाइज्ड गैमेट क्या होता है? सीड होता है। दो पार्ट हुए फ्रूट के, क्या? पेरिकार्प और सीड। ओके, अब एक ये लेमन दिखाया गया है आपको पिक्चर के अंदर, जूसी फ्रूट है, जूस निकलता है इसमें से। अब हम पढ़ते हैं बच्चों पेरिकार्प के बारे में। पेरिकार्प के अंदर तीन लेयर्स होती हैं, देखो कौन सी कौन सी होती हैं। फर्स्ट होती है epicarp, the outermost layer which is skin of the fruit, for example the peel of the banana. Epicarp क्या होती है? फ्रूट की सबसे बाहर वाली जो लेयर होती है, जैसे बनाना का जो पील है, जो छिलका है, उसको हम क्या बोलेंगे? एपिकार्प बोलेंगे। Next is mesocarp, the middle fleshy juicy pulp which is eaten in a mango और अ बनाना। जो पोर्शन मैंगो का या बनाना का हम खा रहे होते हैं स्टूडेंट्स, जो बीच वाला पोर्शन होता है, उस जो जूसी पोर्शन होता है, एक तरीके से फ्लैशी होता है, जिसको हम खाते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे? मेसोकार्प बोलेंगे। Next one is endocarp, the innermost hard layer enclosing the seed. Fruit के अंदर जो सबसे अंदर वाली हार्ड लेयर होती है, जिसके अंदर हमें सीड मिलता है, बीज मिलता है, उसको हम क्या बोलते हैं? एंडोकार्प बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स, फ्रूट्स के टू पार्ट्स हुए हमारे पास, पेरिकार्प और सीड। पेरिकार्प की तीन लेयर हो गई हमारे पास, तो ये आपने याद रखनी है अच्छे से। ओके, और ओवेरी किसमें कन्वर्ट हो जाता है? फ्रूट में कन्वर्ट होता है। Now next, functions of fruits. Fruits काम क्या करते हैं? देखिए, a fruit is the edible part of a plant and it stores food. देखिए, फ्रूट जो होता है प्लांट का एडिबल पार्ट होता है। एडिबल का मतलब खाने लायक, जिसको हम खा सकते हैं, क्योंकि ये अपने अंदर फूड स्टोर करता है। It stores food. A fruit contains the seed within and protects its from harsh climatic changes. Fruit जो होता है स्टूडेंट्स, अपने अंदर बीज को लिए रखता है और बीज को किससे बचाता है? हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस से। जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती है, it means जो बाहर से उसको प्रॉब्लम हो सकती थी, उससे फ्रूट बचा लेता है। किसको? सीड को। फ्रूट क्या करता है? अपने अंदर बीज लिए रखता है, सीड को लेकर रखता है और उसको प्रोटेक्ट करता है हार्श जो ख़राब क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं उससे उसको बचाता है। A fruit plays a major role in seed dispersal. Fruit जो है स्टूडेंट्स वो सीड डिस्पर्जल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब जो सीड डिस्पर्जल है वो विंड से भी हो सकता है, वाटर से भी हो सकता है और एनिमल्स से भी हो सकता है। स्टूडेंट्स इनके बारे में हम हायर क्लासेस में और ज़्यादा डीपली स्टडी करेंगे। Okay students, now our next topic is seed. Every seed contains a tiny plant embryo with leaves, stems and root parts waiting for the right condition so that they can germinate and grow. The fertilized ovule is called the seed. देखिए स्टूडेंट्स, हर एक बीज के अंदर छोटा प्लांट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रायो बोलते हैं। और एम्ब्रायो में क्या क्या होता है, फिर लीव्स भी होते हैं, उसमें स्टेम्स भी होते हैं और रूट्स भी होती हैं। और ये रूट्स जो हैं स्टूडेंट्स वो राइट कंडीशंस का मतलब प्रॉपर टेम्परेचर वगैरह का, सोयल का वेट कर रही होती हैं ताकि वो ग्रोथ कर सके। Waiting for the right condition so that they can germinate and grow. Germinate का मतलब होता है ग्रो, ग्रोथ होना, स्टार्टिंग, स्टार्ट हो जाना। ओके, किसी सीड की जब ग्रोथ होनी स्टार्ट हो जाती है तो हम क्या बोल देते हैं, वो जर्मिनेट होना शुरू हो गया है, बढ़ना शुरू हो गया है एक तरीके से। सो एम्ब्रायो क्या करता है स्टूडेंट्स, उसके अंदर लीव्स, स्टेम्स और रूट्स होते हैं, वो प्रॉपर कंडीशंस की वेट कर रहा होता है। जैसे ही उसको वाटर वगैरह मिलता है, सोयल मिलती है, तो वो जर्मिनेट हो जाता है, ग्रो हो जाता है। The fertilized ovule is called the seed. जो फर्टिलाइजेशन के बाद ओवुल जो होता है स्टूडेंट्स, उसी का क्या बनता है, सीड बनता है। देखिए स्टूडेंट्स, अगेन मैं डायग्राम से आपको क्लियर करती हूँ। देखिए फ्लावर के अंदर ये पोर्शन हम फ्लावर का कार्पेल होता है, कार्पेल के अंदर स्टिग्मा स्टाइल ओवेरी होता है। अब देखिए ये जो स्वोलन पोर्शन है ये ओवेरी है, इसके अंदर ये जो छोटे-छोटे आपको बीज दिखाई दे रहे हैं इनको हम ओवुल बोलते हैं। ओवुल ही क्या बनते हैं, सीड्स बनते हैं स्टूडेंट्स फर्टिलाइजेशन के बाद। ओके, ओवुल क्या बन जाते हैं, सीड बन जाते हैं। ओवेरी का फ्रूट बनता है और ओवुल के सीड बनते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों ये। Okay, now ovule gives rise to new plant. Ovule से नया प्लांट बन जाता है क्योंकि सीड है वो एक तरीके से। Seeds are protected by a coat. Seed एक, एक कवरिंग के अंदर बंद होते हैं students. This coat can be thin और थिक एंड हार्ड। जैसे आपने मैंगो का सीड देखा होगा स्टूडेंट्स, ओके, एक कवरिंग होती है उसके ऊपर।
This coat can be thin और थिक एंड हार्ड। जो कोट होता है स्टूडेंट्स, जो बीज को प्रोटेक्ट करता है, वो पतला भी हो सकता है, मोटा भी हो सकता है, हार्ड भी हो सकता है, कठोर भी हो सकता है। ओके, नाउ देखिए ये आपको फ्रूट का इंटरनल स्ट्रक्चर दिखाया गया है। ये फ्रूट है पूरा हमारा, ये सीड दिखाया गया है, सीड के पार्ट दिखाए गए हैं, सीड कोट, ये एम्ब्रायो है और ये है स्टूडेंट्स एंडोस्पर्म। अब मैं आपको एंडोस्पर्म के बारे में बताती हूँ। देखिए एंडोस्पर्म ऐसा पार्ट होता है स्टूडेंट्स बीज के अंदर जो फूड सप्लाई का काम करता है एक तरीके से। देखिए, a seed consist of a part which acts as food supply for the development of the plant embryo. This part is called the endosperm. एक सीड के अंदर ऐसा पार्ट होता है जो फूड सप्लाई का काम करता है एम्ब्रायो के डेवलपमेंट के लिए, उसी को हम क्या बोलते हैं, एंडोस्पर्म बोलते हैं स्टूडेंट्स। ओके, डेफिनेशन याद रखनी है आपने। It is formed at fertilization but is not part of the embryo. ये फर्टिलाइजेशन के, के बाद बनता है बट ये एम्ब्रायो का पार्ट नहीं होता, उससे अलग होता है। It is used by the embryo to help its growth. Endosperm का यूज सीड किस लिए करता है? सिर्फ अपनी ग्रोथ के लिए। The baby plant inside the seed is the embryo and is protected by cotyledons, जिसको हम क्या बोलते हैं, सीड लीफ बोलते हैं। देखिए जो बेबी प्लांट होता है बीज के अंदर, उसको हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रायो बोलते हैं। ओके, और एम्ब्रायो किससे प्रोटेक्टेड होता है? कोटिलेडन्स से, सीड के लीफ जिनको बोलते हैं, सीड लीफ कौन होते हैं, कोटिलेडन्स होते हैं। अब कुछ बीजों के अंदर स्टूडेंट्स एक ही कोटिलेडन, एक ही सीड लीफ मिलता है हमें, और कुछ में दो मिलते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हमें, अ, जो सीड्स होते हैं वो टू टाइप्स के मिलेंगे, डाइकोट और monocot. Some seeds have two cotyledons and are called dicot, while some have one cotyledon and are called monocot. Example देती हूँ मैं आपको। देखिए अगर हम बात करें ग्रास और बनाना Plants की, तो वहाँ पर जो सीड होगा वो एक तरीके से मोनोकोट होगा। मोनो का मतलब होता है वन, डाई का मतलब टू, दो, single cotyledon monocot, double it means two cotyledons हो गए तो डाइकोट हो गया वो। ग्रास और बनाना वगैरह के अंदर वीट जो होता है उनके अंदर आपको मोनोकोट्स मिलेंगे, और पीस बीन्स वगैरह होते हैं उनके अंदर आपको डाइकोट मिलेंगे, दो कोटिलेडन्स मिलेंगे वहाँ पर। देखिए एक ये और एक ये, यहाँ पर सिंगल ही कोटिलेडन होता है। अब ये जो सबसे बाहर वाला ये सीड कोट होता है, अंदर इसके जो ग्रीन कलर का पोर्शन दिखाई दे रहा है ये एम्ब्रायो हो गया, और ये जो हो गया स्टूडेंट्स ये है स्टोर्ड फूड, फूड जो स्टोर करके रखा हुआ है सीड ने। ओके, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। Okay students, now next topic is Germination of seeds. Given the optimum temperature, water and light, a seed germinates to give rise to a new plant. देखिए स्टूडेंट्स, जब प्रॉपर टेम्परेचर, वाटर और लाइट वगैरह मिल जाता है ना बीज को, तो वो ग्रोथ करनी स्टार्ट कर देता है, जर्मिनेट होना स्टार्ट कर देता है, जर्मिनेशन हो जाता है स्टूडेंट्स उसके अंदर। ओके, नाउ नेक्स्ट, ऑप्टिमम का मतलब जो है स्टूडेंट्स वही होता है प्रॉपर टेम्परेचर मिल जाना, फेवरेबल जो जो चाहिए है बीज को ग्रोथ के लिए, वो मिल जाए तो ग्रोथ होनी शुरू हो जाती है, जर्मिनेशन हो जाता है। Functions of a seed, seed काम क्या करता है? A seed protects the embryo and provides nourishment for its growth. Seed जो है स्टूडेंट्स एम्ब्रायो को प्रोटेक्ट करता है एक तो, और उसको नरिशमेंट, उसको पोषण देता है ग्रोथ करने के लिए, till the new sapling forms the root. जब तक नए पौधे की जड़ें नहीं बन जाती है तब तक उसको प्रोटेक्शन देता है। Some seeds are light in weight while some show hair like structures which help them to disperse properly. कुछ सीड्स हल्के होते हैं और कुछ में स्टूडेंट्स क्या होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, बाल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जो उनको फैलने में मदद करते हैं, डिस्पर्जन की प्रोसेस को फास्ट कर देते हैं, डिस्पर्जल जल्दी हो जाता है वहाँ पर। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा लेसन। स्टूडेंट्स ये लेसन आपने अच्छे से रीड करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा, हमारा ये चैप्टर हायर क्लासेस के लिए। और भी डीपली हम स्टडी करेंगे इस चैप्टर को हायर क्लासेस में। ओके स्टूडेंट्स, नाउ कुछ होमवर्क दिया था मैंने आपको, उसको एक बार क्रॉस चेक कर लीजिए आप। चेक पॉइंट फिल करने के लिए बोला था ना। First, name the plant in which the stem is modified as a tendril. ऐसा प्लांट बताना है जहाँ पर स्टेम मॉडिफाई मतलब चेंज होके क्या टेंड्रिल जैसा बन गया। इट मीन्स थोड़ा सा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो कोयल जैसा गोल गोल बना लेता है और लिपट जाता है किसी प्लांट के ऊपर, तो ऐसा स्टेम उसका नाम बताना था। ग्रेप प्लांट जो है स्टूडेंट्स, ग्रेप्स जो है वो दूसरे प्लांट का सहारा लेके ऊपर चली जाती है ना उसकी बेल, तो इसलिए उसका जो स्टेम है वो मॉडिफाई हो गया था टेंड्रिल में। Now next, name the plant in which leaf is modified as a tendril. ऐसा प्लांट जिसके अंदर लीफ जो है वो मॉडिफाई हो गया, टेंड्रिल बन गया, लीफ की टेंड्रिल बन गई है। ग्लोरी लिली भी एग्जाम्पल दे सकते हैं इसमें आप, और पी जो मटर होती है स्टूडेंट्स वो भी इसका एग्जाम्पल बन जाएगा। Next, fill in the blanks. A succulent stem is a dash. Succulent stem कैसी होती है स्टूडेंट्स? जो थोड़ी सी फ्लैशी हो जाती है, मोटी हो जाती है, थिक हो जाती है, कैक्टस के अंदर हो जाती है। सक्कलेंट स्टेम का एग्जाम्पल कौन सा होगा? कैक्टस। ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है आपको। The two parts of a fruit are dash and dash. अभी अभी बताए हैं, दो पार्ट होते हैं, पेरिकार्प और seed.
Seeds having two cotyledons are called dicots while those having one cotyledon is called monocot. अभी अभी बताया है प्रीवियस टॉपिक में मैंने आपको। The outermost green coloured whorl of flower is called, सबसे बाहर वाला ग्रीन कलर का जो पोर्शन होता है फ्लावर का उसको हम क्या बोलते हैं? सेपल बोलते हैं। While the second colourful whorl is called, जो कलरफुल, जो कलरफुल जो अट्रैक्शन देते हैं पार्ट फ्लावर का वो कौन सा होता है? पेटल होता है, बताया था मैंने। जैसे जो फ्लावर की तरफ हमारी अट्रैक्शन होती है उसकी कलर के कारण होती है ना, तो जो कलरफुल होल है फ्लावर के अंदर उसको हम क्या बोलते हैं? पेटल बोलते हैं स्टूडेंट्स। नाउ नेक्स्ट लेबलिंग करनी है यहाँ पर। देखिए स्टूडेंट्स, साइंस में जो भी डायग्राम हम बनाते हैं उसको लेबल करना, उसके पार्ट्स के नाम लिखना बहुत ज़्यादा मायने रखता है। आपको लेबलिंग अच्छे से आनी चाहिए कि कौन सा पार्ट क्या है इसके अंदर। देखिए जैसे इसको लेबल करते हैं हम, ये जो पार्ट है ये फ्लावर है इसका, ये पूरा का पूरा अगर हम बात करें ये लीफ है स्टूडेंट्स, लीफ है ये, ये जो पूरा पोर्शन है ये लीफ हो गया। और ये लीफ जो है स्टूडेंट्स ये स्टेम से अटैच्ड है इस पोर्शन के द्वारा, इसको हम पेटियोल बोलते हैं। यहाँ पे मैंने शो किया हुआ है, पेटियोल हो गया ये। ओके, नेक्स्ट ये जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है, ये वाला जो पोर्शन है पत्ता स्टेम से अटैच्ड है इस पॉइंट के थ्रू, इसको हम नोड बोलते हैं। कल डिस्कस हो चुकी हैं ये प्रीवियस वीडियो में सारी चीज़ें। ये जो पोर्शन है इसको हम लीफ ब्लेड बोलते हैं या फिर लेमिना बोलते हैं। और ये जो नेटवर्क है, ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये वेन्स होती हैं स्टूडेंट्स। और ये हो गया फ्रूट। तो ये पार्ट्स आपने लेबल करना है इनको अच्छे से, ओके, और याद भी कर लेना है। नाउ नेक्स्ट इसके जो समरी है एक तरीके से पॉइंट्स टू रिमेंबर, इसको भी आप रीड कर लेना, चैप्टर में कर चुके हैं हम ये सारा। और नेक्स्ट आपने इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस इसकी रीड करनी है, सारी की सारी हम डिस्कस कर चुके हैं चैप्टर में। और इनको आपने अपनी नोटबुक में राइट भी करना है students, neat and clean hand writing में। After that you will try to do this exercise yourself. ये एक्सरसाइज आपने ट्राई करनी है स्टूडेंट्स, इसको इनके आंसर्स फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है आपने। फिलअप्स भी और ये नेम द फॉलोइंग वगैरह सारे आपने ये करके देखने हैं अपने आप। Okay, thank you.